बच्चों, आप सभी बच्चों का हमारे YouTube channel Saksham physics classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है parallel plate capacitor with a dielectric, परावैद्युत वाले समांतर प्लेट संधारित्र। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। dielectric को हिंदी में परावैद्युत कहते हैं। dielectric को हिंदी में कहा गया परावैद्युत। परावैद्युत हम लोग जानते हैं, इंसुलेटर को परावैद्युत कहा जाता है, कुचालक पदार्थ यानी बैड कंडक्टर। जितना भी बैड कंडक्टर है, कुचालक पदार्थ है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? dielectric. तो इसका एग्जाम्पल क्या सब हो जाएगा? Air, vacuum, rubber, plastic, paper etcetera. तो ये जो dielectric मीडियम होता है, परावैद्युत माध्यम होता है, किसी कुचालक माध्यम को ही हम लोग dielectric मीडियम या परावैद्युत माध्यम कहते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? हवा, निर्वात, रबड़, प्लास्टिक, पेपर एसेट्रा। ये जितने भी सब्सटेंस हैं, ये सारे सब्सटेंस क्या हैं? इंसुलेटर हैं यानी बैड कंडक्टर है, इनसे करंट फ्लो नहीं होता है। अब देखिए, जितना भी dielectric है, हर एक dielectric का अलग-अलग परमिटिविटी होता है। जैसे एयर या वैक्यूम, इसकी परमिटिविटी को हम लोग एप्सिलॉन नॉट से डिनोट करते हैं। रबड़ की परमिटिविटी एप्सिलॉन आर, प्लास्टिक की परमिटिविटी एप्सिलॉन पी, पेपर की परमिटिविटी एप्सिलॉन पेपर। तो जितने भी dielectric मीडियम है सबकी अलग-अलग परमिटिविटी वैल्यू होती है और सबसे कम परमिटिविटी एयर या वैक्यूम की होती है। इस सारे dielectric में सबसे कम परमिटिविटी किसकी होती है? एयर या वैक्यूम की। हर एक dielectric के लिए एक टर्म हमने डिफाइन किया था, dielectric कांस्टेंट। dielectric कांस्टेंट, परावैद्युत नियतांक। dielectric कांस्टेंट को हम लोग के सिंबल से डिनोट करते हैं। तो dielectric कांस्टेंट क्या होता है? किसी भी dielectric का dielectric कांस्टेंट हो गया, उस dielectric का परमिटिविटी और एयर के परमिटिविटी का जो रेशियो होता है उसको, उस dielectric का हम dielectric कांस्टेंट कहते हैं। किसी भी dielectric का dielectric कांस्टेंट उस dielectric का परमिटिविटी और एयर के परमिटिविटी का रेशियो होता है। इसको एग्जाम्पल से समझिए।
मान लीजिए एयर या वैक्यूम, इसकी परमिटिविटी एप्सिलॉन not है, मान के चलिए इसकी वैल्यू है 2 coulomb square per newton metre square, ठीक है। एयर या वैक्यूम की परमिटिविटी हमने कितना मान लिया, 2 coulomb square per newton metre square. रबड़ की परमिटिविटी मान लीजिए 6 coulomb square per newton metre square है। प्लास्टिक की परमिटिविटी मान लीजिए 8 coulomb square per newton metre square है। तो रबड़ का, रबड़ का परमिटिविटी कितना है, 6 coulomb square per newton metre square, ये हमने सपोज किया, मान लिया। तो रबड़ का जो dielectric कांस्टेंट होगा, रबड़ क्या है, एक dielectric मीडियम है और हर एक dielectric मीडियम का अलग-अलग परमिटिविटी वैल्यू होता है। तो रबड़ का जो dielectric कांस्टेंट होगा वो रबड़ की परमिटिविटी और एयर की परमिटिविटी का रेशियो होगा। रबड़ का dielectric कांस्टेंट क्या होगा, epsilon rubber by epsilon air. तो ये हो जाएगा 6 coulomb square per newton metre square by 2 coulomb square per newton metre square. तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, टू थ्री जा six, coulomb square per newton metre square cancel हो जाएगा। तो रबड़ का जो dielectric कांस्टेंट होगा 3 होगा। इसका मतलब रबड़ की जो परमिटिविटी है वो एयर की परमिटिविटी से 3 टाइम्स अधिक है। अब आप बताइए प्लास्टिक का dielectric कांस्टेंट क्या होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक का जो परमिटिविटी है वो एयर की परमिटिविटी से 4 गुना अधिक है। यहां देख रहे हैं ये 2 है और ये 8 है, तो ये 4 टाइम्स ज्यादा है, तो इसीलिए प्लास्टिक का जो dielectric कांस्टेंट होगा वो 4 हो जाएगा। तो किसी भी dielectric का या किसी भी मीडियम का जो dielectric कांस्टेंट होता है वो एक संख्या होता है जो बताता है कि उस माध्यम का जो परमिटिविटी है वो एयर के परमिटिविटी से कितना टाइम्स अधिक है, ठीक है। ये मान लीजिए यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है ई नॉट। ई नॉट क्या है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, एक समान विद्युत क्षेत्र। तो जब भी हम किसी dielectric को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो वह dielectric क्या हो जाता है, पोलराइज हो जाता है।
जब dielectric को आप किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं, मान लीजिए यह एक dielectric है, चाहे कोई भी dielectric हो, पोलर हो या नॉन पोलर, जब आप उसको एक समान विद्युत क्षेत्र में रखेंगे तो वह dielectric जो होता है पोलराइज हो जाता है, यानी ध्रुवित हो जाता है। इस dielectric को जैसे ही हमने फील्ड में रखा तो यहाँ पर क्या होगा, इसका एक साइड निगेटिवली चार्ज हो जाता है और एक साइड पॉजिटिवली चार्ज होता है। इधर जो माइनस क्यूपी चार्ज होगा पोलराइज चार्ज, और इधर जो चार्ज होगा वो प्लस क्यूपी होगा, ठीक है। अब देखिए dielectric के अंदर दो दो इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है। एक इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नल फील्ड है ई नॉट, ये ई नॉट कौन सा फील्ड है, एक्सटर्नल फील्ड। एक्सटर्नल फील्ड में हमने इस dielectric को रखा तो यह जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है इस dielectric से होकर पास होगा, तो इसके अंदर फील्ड का वैल्यू कितना है, ई नॉट, ये एक्सटर्नल फील्ड। और पोलराइजेशन के कारण एक उल्टा फील्ड बनता है प्लस से माइनस की ओर, जिसको हम पोलराइज फील्ड कहते हैं ईपी। यानी dielectric को जब भी हम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो उसके अंदर दो दो इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है, एक एक्सटर्नल फील्ड जो उसके अंदर से होकर पास हो रहा है, और एक चूंकि dielectric पोलराइज हो जाता है तो इसलिए एक उल्टा फील्ड बनता है जिसको पोलराइज फील्ड कहते हैं। तो इसके अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो हो जाएगा E naught minus E P. मान लीजिए एक्सटर्नल फील्ड का वैल्यू अगर है 12 वोल्ट पर मीटर और पोलराइज फील्ड का वैल्यू है 8 वोल्ट पर मीटर, तो एक्सटर्नल फील्ड हो गया 12 वोल्ट पर मीटर, पोलराइज फील्ड हो गया 8 वोल्ट पर मीटर, तो dielectric के अंदर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बचेगा, 4 वोल्ट पर मीटर। तो आप देख सकते हैं कि किसी भी dielectric के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो एक्सटर्नल फील्ड से हमेशा कम होता है, ठीक। और कितना टाइम्स ये कम होता है, जैसे आप देख सकते हैं एक्सटर्नल फील्ड का वैल्यू है 12 वोल्ट पर मीटर और dielectric के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है वो 4 वोल्ट पर मीटर है। इसका मतलब एक्सटर्नल फील्ड से ये फील्ड तीन गुना कम है, तीन गुना कम है, तो इसका मतलब इसका इस dielectric का dielectric कांस्टेंट हो गया 3। आपको याद होगा dielectric के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है इसका दो फॉर्मूला होता है, एक होता है E naught minus E P, एक होता है ई नॉट बाई के। आप इस फॉर्मूला से भी निकालिएगा तो एक्सटर्नल फील्ड ई नॉट का वैल्यू कितना है 12 वोल्ट पर मीटर और के का वैल्यू कितना है 3, तो 12 बाई थ्री कितना आ गया 4 वोल्ट पर मीटर। तो आप देख सकते हैं कि dielectric के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो एक्सटर्नल फील्ड से हमेशा कितना टाइम्स कम होता है, के टाइम्स, जहां के क्या है उस dielectric का dielectric कांस्टेंट है। इस लाइन को हम फिर से रिपीट करेंगे, याद रखिए किसी भी dielectric को जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो उस dielectric के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू एक्सटर्नल फील्ड से हमेशा के टाइम्स कम होता है। तो net electric field inside the dielectric हो जाएगा ई नॉट बाई के, जहां ई नॉट क्या है, एक्सटर्नल फील्ड।
ये एक Parallel Plate Capacitor है। Parallel Plate Capacitor में मेटल का दो प्लेट होता है जो एक दूसरे के पैरेलल रखा होता है और काफी क्लोज रखा होता है। ये पॉजिटिव प्लेट है और ये निगेटिव प्लेट है। पॉजिटिव प्लेट पे प्लस क्यू कूलम का चार्ज है और निगेटिव प्लेट पे माइनस क्यू कूलम का चार्ज है। प्लेट का एरिया, प्रत्येक प्लेट का एरिया ए है और प्लेटों के बीच का जो डिस्टेंस है वो डी है। मान लीजिए दोनों प्लेट के बीच में जो माध्यम है, मीडियम है, वो आपका एयर या वैक्यूम है। मीडियम कौन सा है? एयर और वैक्यूम, जिसकी परमिटिविटी कितनी है? एप्सिलॉन not. ठीक है, यहां पर मीडियम कौन सा है? एयर या वैक्यूम। और आप जानते हैं Parallel Plate Capacitor के दोनों प्लेट के बीच में एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है। पॉजिटिव प्लेट से नेगेटिव प्लेट की ओर क्या बनता है? एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड ई। इस ई का वैल्यू हमने कल बताया था सिग्मा बाय एप्सिलॉन not होता है। इस ई का वैल्यू Parallel Plate Capacitor के दोनों प्लेटों के बीच में एक समान विद्युत क्षेत्र बनता है जिसका वैल्यू होता है E is equal to sigma by epsilon naught, जहां एप्सिलॉन not यहां पर जो मीडियम है, कौन सा मीडियम है? एयर या वैक्यूम, उसका परमिटिविटी है। और सिग्मा क्या है? Surface charge density. Sigma क्या है? प्रत्येक प्लेट का सरफेस चार्ज डेंसिटी है। अब जरा सोचिए, ये जो पॉजिटिव प्लेट है, इस पॉजिटिव प्लेट पे क्यू कूलम का चार्ज है और इसका एरिया ए है, तो इस प्लेट का पृष्ठीय आवेश घनत्व अर्थात surface charge density Q by A होगा। और निगेटिव प्लेट पर भी क्यू कूलम का चार्ज है, इसका भी एरिया ए है, तो इसका भी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा होगा, यानी क्यू बाई ए। तो सिग्मा का वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं? Q by A, charge per unit area. तो ये जो कैपेसिटर है Parallel Plate Capacitor, यहां पर मीडियम हमने क्या लिया है? एयर और वैक्यूम।
मान लीजिए ये एक Parallel Plate Capacitor है, इसके पॉजिटिव प्लेट पे प्लस क्यू कूलम का चार्ज है, निगेटिव प्लेट पे माइनस क्यू कूलम का चार्ज है। प्लेट का एरिया ए है, प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल ए है और दोनों प्लेट के बीच का डिस्टेंस डी है। अब हम क्या करते हैं, इसके दोनों प्लेट के बीच में एक dielectric डाल देते हैं। क्या करेंगे, ध्यान से सुनिए। देखिए हेडिंग क्या है, Parallel Plate Capacitor with a dielectric, यानी समांतर प्लेट संधारित्र के दोनों प्लेटों के बीच में अब हम क्या डालने वाले हैं, एक dielectric डालने वाले हैं। ठीक, पहले वाले एग्जाम्पल में आपने क्या देखा, ये फर्स्ट एग्जाम्पल में आपने क्या देखा कि यहां पर जो मीडियम है वो एयर या वैक्यूम है। सेकेंड वाले एग्जाम्पल में देखिए हम क्या करेंगे, यहां पर एक dielectric स्लैब, एक परावैद्युत माध्यम इसके अंदर डालेंगे। मान लीजिए रबड़ का या लकड़ी का या कोई भी dielectric मीडियम इसके अंदर हमने डाल दिया। दोनों प्लेट के बीच में जो मीडियम है उस मीडियम, यहां पर फर्स्ट फिगर में आप देख सकते हैं यहां पर कौन सा मीडियम है, एयर या वैक्यूम। लेकिन यहां पर जो हमने मीडियम लिया है ये कोई भी dielectric है, एयर वैक्यूम को छोड़कर, जैसे रबड़ हो सकता है, प्लास्टिक हो सकता है, पेपर हो सकता है, कोई भी dielectric मीडियम है। ठीक है, अब देखिए जैसे ही dielectric को आप इसके दोनों प्लेट के बीच में रखेंगे ये पोलराइज हो जाएगा। जरा सोचिए क्यों। अभी हमने पढ़ाया जब भी किसी dielectric को आप यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो वो पोलराइज हो जाता है, जिसके कारण उसके अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो एक्सटर्नल फील्ड से के टाइम्स कम हो जाता है। ठीक, यहां पर देखिए ये हवा है, यहां पर कौन सा माध्यम है, हवा। अब यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना है, ई नॉट। यहां पर जब मीडियम के रूप में हमने हवा या निर्वात लिया तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड है ई नॉट। अब यहां पर जब आप dielectric डालिएगा तो वो dielectric क्या हो जाएगा, पोलराइज हो जाएगा। पोलराइज होने के कारण क्या होगा, जब इसके अंदर dielectric डालेंगे तो वो पोलराइज होगा, तो इधर क्या आएगा, निगेटिव चार्ज आएगा, माइनस क्यूपी, और इधर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज प्लस क्यूपी। क्योंकि फील्ड का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है। यहां पर आप समझिए ये आपका यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, जब आप dielectric डालिएगा तो इधर माइनस चार्ज आएगा, इधर प्लस चार्ज आएगा, इसको हम पोलराइज चार्ज कहते हैं। Dielectric के अंदर एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, dielectric के अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ई नॉट, ये वाला फील्ड होगा, ठीक, ये एक्सटर्नल फील्ड है, इस एक्सटर्नल फील्ड में आपने क्या किया, dielectric लाके डाला। दोनों प्लेट के बीच में आपने क्या किया, dielectric रखा है। तो यहाँ पर जो एक्सटर्नल फील्ड है वो ई नॉट है और पोलराइजेशन के कारण एक उल्टा फील्ड बनेगा ईपी। तो dielectric, इस dielectric के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसका डायरेक्शन किधर होगा, क्योंकि ई नॉट बड़ा होता है ईपी से, ठीक है, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो हो जाएगा ई नॉट माइनस ईपी, या इसको हम ई नॉट बाई के भी लिख सकते हैं, जहाँ के क्या है, इस dielectric का dielectric कांस्टेंट है, जहाँ के क्या है, इस dielectric का dielectric कांस्टेंट। इसका मतलब Parallel Plate Capacitor के दोनों प्लेट के बीच में अगर हम dielectric स्लैब डालेंगे, कोई dielectric का पट्टी डालेंगे, जैसे रबड़ का या वुड का या प्लास्टिक का, कोई भी dielectric स्लैब डालिएगा, जिस dielectric का dielectric कांस्टेंट के है, तो उस dielectric के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा हमारा ई जो होगा, वो एक्सटर्नल फील्ड ई नॉट से कितना टाइम्स कम होगा, के टाइम्स, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं E is equal to E naught by K. Clear है? तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि dielectric के अंदर जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो एक्सटर्नल फील्ड से के टाइम्स कम होगा। जहाँ एक्सटर्नल फील्ड की वैल्यू कितनी है, जहाँ एक्सटर्नल फील्ड की value sigma by epsilon naught है बाय के, इसको हम लिख सकते हैं सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट के। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना आ रहा है, अब सिग्मा का वैल्यू हम क्या लिखेंगे, सिग्मा का वैल्यू लिखेंगे क्यू बाय ए, सिग्मा बराबर Q by A by epsilon naught K. ये आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू। अब आप देख सकते हैं ये वाला जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये वाला जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, दोनों में फर्क क्या है। पहले इलेक्ट्रिक फील्ड जब हमने कौन सा माध्यम लिया था, हवा या निर्वात, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू था Q by A epsilon naught. और अब जब हमने dielectric स्लैब डाला है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू है Q by A epsilon naught K, यानी <clears throat> dielectric स्लैब डालने से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू के टाइम्स घट जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी हो गई, एक्सटर्नल फील्ड से के टाइम्स कम। External field sigma by epsilon naught K, sigma by epsilon naught K, sigma का वैल्यू हो गया Q by A epsilon naught K, sigma हो गया surface charge density Q by A. अब निकालेंगे potential difference between the plates. Negative plate, ये आपका निगेटिव प्लेट कितने वोल्ट पे होता है, जीरो वोल्ट पे।
और पॉजिटिव प्लेट कितने वोल्ट पे होता है? We volt पे। तो दोनों प्लेट का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा that is we का मान, वो वी का मान कैसे निकालते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड को, ये जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, इस ई को किससे मल्टीप्लाई करना होगा? डी से। dielectric के अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है? ई। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को आप डिस्टेंस डी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा। और इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना है? Q by A epsilon naught K into D. Potential difference मिल गया। अब आप आसानी से कैपेसिटी का मान निकाल सकते हैं। कैपेसिटी का फॉर्मूला C बराबर क्या होता है? Q by V। C का फॉर्मूला होता है Q by V। अब देखिए यहां पर जो dielectric है इसके पॉजिटिव प्लेट पर कितना चार्ज है? प्लस क्यू, और निगेटिव प्लेट पर माइनस क्यू, यानी कैपेसिटर का चार्ज कितना हो गया? कैपेसिटर का चार्ज हो गया क्यू, और उसके दोनों प्लेट के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हो जाएगा, यहां पर V का वैल्यू ये वाला रखिए, Q into D by A epsilon naught K। अब देख सकते हैं Q cancel हो गया, ये टर्म ऊपर जाएगा A epsilon naught K by D। अब एक बार इस कैपेसिटर को ध्यान से देखिए, ये जो कैपेसिटर है इस कैपेसिटर में मीडियम हमने क्या रखा है? एयर या वैक्यूम। ये जो Parallel Plate Capacitor है यहां कौन सा माध्यम इस्तेमाल हुआ है? हवा या निर्वात। और ये जो कैपेसिटर है Parallel Plate Capacitor, इसमें कौन सा माध्यम इस्तेमाल हुआ है? dielectric, जिसका dielectric कांस्टेंट के है। कल हमने बताया था इसका कैपेसिटी का फॉर्मूला आया था epsilon naught A by D, और आज हमने कैपेसिटी का क्या फॉर्मूला निकाला है जरा देखिए, K into epsilon naught A by D। Capacity का फॉर्मूला निकला K into epsilon naught A by D। दोनों फॉर्मूला को समझिए, ये कैपेसिटी का फॉर्मूला है, ये भी कैपेसिटी का फॉर्मूला है, ये Parallel Plate Capacitor के कैपेसिटी का फॉर्मूला है, ये भी Parallel Plate Capacitor के कैपेसिटी का फॉर्मूला है। फर्क इतना है कि ये जो Parallel Plate Capacitor है इसमें माध्यम कौन सा है? हवा या निर्वात। और ये जो Parallel Plate Capacitor है इसमें कौन सा मीडियम है? कोई dielectric है जिसका dielectric कांस्टेंट के है। ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं C बराबर K इंटू सी नॉट, जहां सी नॉट हमने किसको मान लिया है? Epsilon naught A by D, इसको हमने सी नॉट मान लिया। तो इसका मतलब अगर इस, इस कैपेसिटर को हम एयर कैपेसिटर कह सकते हैं, एयर कैपेसिटर, अगर अगर किसी Parallel Plate Capacitor के प्लेटों के बीच का माध्यम हवा या निर्वात हो तो उस कैपेसिटर को हम एयर कैपेसिटर कह सकते हैं और उसकी कैपेसिटी को किससे डिनोट करेंगे? C naught. C naught is the capacity of a parallel plate capacitor whose medium is air और वैक्यूम। तो सी नॉट हो गया कैपेसिटी एयर कैपेसिटर का, और जब आप dielectric स्लैब डालिएगा तो कैपेसिटी कितनी हो जाएगी? के इंटू सी नॉट, यानी C equal to K into C naught. तो हम देख सकते हैं कि dielectric स्लैब डालने से कैपेसिटी के टाइम्स बढ़ जाती है। यह क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी आता है कि अगर किसी Parallel Plate Capacitor के प्लेट के बीच में dielectric डालेंगे तो कैपेसिटी पर क्या फर्क पड़ेगा, तो कैपेसिटी हमारा के टाइम्स बढ़ जाएगा। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड जबकि के टाइम्स घटेगा, पोटेंशियल डिफरेंस भी के टाइम्स घटेगा। फील्ड और पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के टाइम्स घटेगा, लेकिन कैपेसिटी क्या होगा? के टाइम्स बढ़ेगा। कैपेसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बाई we. अगर पोटेंशियल डिफरेंस के टाइम्स घटेगा तो कैपेसिटी के टाइम्स बढ़ जाएगा। चार्ज कांस्टेंट रहेगा। पहले भी चार्ज था प्लस क्यू माइनस क्यू, और dielectric डालने के बाद भी चार्ज है प्लस क्यू माइनस क्यू, यानी चार्ज आपका कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, तो जरा सोचिए, अगर कोई Parallel Plate Capacitor है, उसके दोनों प्लेट के बीच में आप dielectric डालिएगा तो चार्ज पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के टाइम्स घट जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस भी के टाइम्स घट जाएगा, लेकिन कैपेसिटी क्या होगा? कैपेसिटी के टाइम्स बढ़ जाएगा। अगर यहां पर अब जरा सोचिए, ये जो एयर है, एयर का, एयर का dielectric कांस्टेंट वन होता है, याद रखिएगा। एयर या वैक्यूम का, एयर या वैक्यूम खुद तो एक dielectric है, तो एयर का dielectric कांस्टेंट आप कैसे निकालेंगे? Dielectric कांस्टेंट ऑफ एयर कैसे निकालेंगे? परमिटिविटी ऑफ एयर अब बाय एप्सिलॉन not, तो ये कैंसिल होके कितना हो जाएगा? वन। तो एयर या वैक्यूम एक dielectric है, dielectric मीडियम है जिसका परमिटिव सॉरी जिसका dielectric कांस्टेंट कितना होता है? वन। तो यहां पर अगर के का मान वन रखेंगे तो एयर कैपेसिटर का कैपेसिटी कितना मिल जाएगा? C naught epsilon naught into A by D. ठीक है, तो कल के क्लास में हमने क्या सीखा था? एयर कैपेसिटर का कैपेसिटी निकालना, epsilon naught into A by D. और आज के क्लास में हमने सीखा कि अगर dielectric स्लैब डाल दिया जाए, दोनों प्लेट के बीच में अगर dielectric स्लैब डाला जाए जिसकी dielectric कांस्टेंट के है, तो कैपेसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा K into epsilon naught into A by D, यानी इस एयर कैपेसिटर के कैपेसिटी से ये के टाइम्स बढ़ जाएगा। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन भी लॉन्ग क्वेश्चन में आ सकता है कि अगर समांतर प्लेट संधारित्र, अगर Parallel Plate Capacitor के प्लेटों के बीच में dielectric डाला जाए तो उसका कैपेसिटी क्या होगा, उस पूरा फॉर्मूला को आप डिराइव करें। तो इस तरीके से आप डेरिवेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर है? चलिए हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। बाय।